ये लिया है मैंने makhana. मखाने को सुपर फूड भी कहते हैं क्योंकि इसमें calcium, magnesium, iron, potassium, zinc पाया जाता है। ये हमारे हड्डी और दांतों को करता है मजबूत। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने दो कटोरी मखाने लिए हैं। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनने वाली है। इसे बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग कोई भी खा सकता है और कभी भी आप इसे खा सकते हैं। ये मैंने कढ़ाई ली है, गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम किया है और मखाने को कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और मखाने को हमें भून लेना है। इसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे। कढ़ाई में कोई घी तेल नहीं डालेंगे, हमें मखाने को सूखा ही भूनना है। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता है। हमें इसको बस इतना ही भूनना है जितनी देर भूनने में ये क्रिस्पी हो जाए और इसकी नमी भी चली जाए। कुछ देर हो चुका है मखाने को भूनते हुए। अब मखाने को हम चेक करेंगे कि ये सही से भुना है या नहीं। इसके लिए हमें क्या करना है, एक मखाने को हम हाथ में लेंगे और इसको उंगलियों से दबाएंगे। अगर ये आसानी से मसल जाता है और आपको खुद ही इसको मसलने में क्रिस्पी सा लगेगा। गैस को बंद कर देंगे और मखाने को कढ़ाई के अंदर से निकाल लेंगे। सेम इसी कढ़ाई को लेंगे जिसमें हमने मखाने भुने थे, तो इसको हम कपड़े से या गैस की जो किचन की तौलिया होती है आपकी, उससे कढ़ाई को पोंछ दीजिएगा और कढ़ाई में एक चम्मच घी डालेंगे। घी को कढ़ाई में फैला लेंगे। इसमें मैंने गुड़ डाला है, तीन चम्मच के करीब ये गुड़ है और गुड़ के मैंने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। चम्मच से चलाएंगे और थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालेंगे। करीब दो से तीन चम्मच पानी मैंने इसके अंदर डाला है। इसको चम्मच से चलाते रहना है। शुरुआत में आपको ऐसा लगेगा कि ये पानी जैसा पतला है, लेकिन हम इसे थोड़ी देर तक लगातार चलाएंगे तो इसकी थिकनेस बढ़ेगी, ये पहले से गाढ़ा होगा। फ्रेंड्स, मेरी यहाँ पर आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। इस टाइम पर एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है मैंने, इसे कद्दूकस करके डाला है। आप चाहें तो इसकी जगह पे सौंठ पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छः सात काली मिर्च को कूट करके डाला है, आप चाहें तो इसकी जगह पे काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा डाल सकते हैं। थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। थोड़ी देर इसे लगातार चलाएंगे और आप देखेंगे कि इसका गाढ़ापन बढ़ चुका है। आप देखेंगे इसमें काफ़ी सारे बबल्स आ रहे हैं और ये कुछ झाग झाग जैसा आपको लगेगा। ये सही बना है या नहीं, इसको चेक करने के लिए आप एक कटोरी में पानी लें और एक इसकी बूंद डालें। अगर पानी में बूंद फैल जाती है तो आपको थोड़ी देर इसको और चम्मच से चलाते हुए पकाना होगा। थोड़ी देर आप और चलाएंगे तो इसकी थिकनेस और बढ़ जाएगी। एक कटोरी में पानी लें और ये जो गुड़ वाला पानी हमने तैयार किया है इसका एक बूंद डालें। आप देख सकते हैं कि पानी में नहीं फैल रहा है तो ये ठीक है। इस टाइम पर एक कटोरी भुना हुआ makhana हम कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और चम्मच से लगातार चलाएंगे। लगातार चम्मच से चलाते हुए हमें एक गुड़ की पूरी कोटिंग इस मखाने के ऊपर कर देनी है। थोड़ी देर जब आप चम्मच से लगातार चलाएंगे तो आप देखेंगे कि गुड़ की पूरी कोटिंग मखाने पे अच्छी तरह से हो जाएगी।
आप देख सकते हैं कि गुड़ की पूरी कोटिंग मखाने पे हो चुकी है। कढ़ाई में कुछ भी नहीं बचा है। पानी में गुड़ डालकर जो मिक्सचर हमने तैयार किया था, गुड़ पे अच्छी तरह से कोट हो चुका है। गैस को कर देंगे बंद और मखाने को निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान देना है, मखाने को हम ठंडा करेंगे। जब ये हल्का हल्का गर्म होगा तभी हम एक एक मखाने को अलग कर लेंगे। इस टाइम पे मखाना आसानी से अलग हो जाएगा। अगर ये पूरी तरह से ठंडा हो गया तो आपको अलग करने में मुश्किल हो जाएगी। जब ये पूरी तरह से ठंडे हो जाएंगे तो ये सॉफ्टली अलग नहीं होता है। ये देखिए, कुछ इस तरह से अलग करके मखाने को आपको रख लेना है। ये बहुत ही टेस्टी बने हैं और हेल्दी भी हैं। इसे आप खाएंगे तो बिल्कुल चॉकलेटी टॉफ़ी जैसा टेस्ट आएगा। बच्चे तो इसे मांग मांग करके खाएंगे। इस रेसिपी को आप इंजॉय करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ। वीडियो आपको पसंद आता है तो please like करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबा करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। इससे होगा ये जब भी मेरी कोई नई वीडियो अपलोड होगी आपको सबसे पहले मिल जाएगी।